सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने मोबाइल में ऑटो डाटा स्विचिंग को कैसे हटाएं, यानी कि ऑटो डाटा स्विचिंग कैसे ऑफ करें। तो चलिए सीखते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। आपका कोई सा भी मोबाइल हो, अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लीजिए। अब अगर आपका सैमसंग का मोबाइल नहीं है तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल नेटवर्क या फिर SIM card and mobile data, दोनों में से कोई सा भी ऑप्शन मिल रहा है तो आपको उसको ओपन कर लेना है। अगर आपका सैमसंग का मोबाइल है तो आपको यहाँ पर कनेक्शंस का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इसको ओपन कर लेना है। कुल मिला जुलाकर आपको अपने मोबाइल में सिम कार्ड या फिर नेटवर्क वाले ऑप्शन को ओपन करना है। ओके, अब यहाँ पर सैमसंग वालों में एक ऑप्शन मिलेगा सिम कार्ड मैनेजर, तो इसको ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो डाटा स्विचिंग। अगर आपका दूसरा मोबाइल है, आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो घबराने की कोई बात नहीं है। ओके, यहाँ पर आपको एक सर्च बटन मिलता है अपनी सेटिंग में। सबसे ऊपर आप लोग देखिएगा एक सर्च का बटन होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है ऑटो डाटा स्विचिंग। ये आपको सर्च कर लेना है और आपके मोबाइल में वो सेटिंग जहाँ पर भी होगी वो आपके सामने आ जाएगी। तो इसको क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा ऑटो डाटा स्विचिंग। अब अगर इसको आप हटाना चाहते हैं, इसको ऑफ करना चाहते हैं तो बगल में आपको एक बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए और आपके मोबाइल में ऑटो डाटा स्विचिंग ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपके मोबाइल से ऑटो डाटा स्विचिंग हट जाएगा। अब आपके मोबाइल में डाटा स्विच नहीं होगा बिल्कुल भी। इस प्रकार से आप अपने किसी भी मोबाइल में ऑटो डाटा स्विचिंग को ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।